तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो यहाँ पर दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, पोको के ऊपर एक रीब्रांडेड कंपनी होने का ठप्पा लग चुका है। जी हाँ दोस्तों, पोको ने अभी तक सिर्फ तीन फ़ोन इंडिया में लॉन्च किया है, F one, X two pro और एम टू प्रो, जो कि अभी दो हफ्ते पहले लॉन्च हुआ था। तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ एक फ़ोन को छोड़ के जो एफ वन जो आया था उस फ़ोन को छोड़ के अभी तक पोको ने दो फ़ोन जो लॉन्च किए हैं वो दोनों के दोनों फ़ोन दोस्तों एक रीब्रांड फ़ोन थे। जो पोको एक्स टू प्रो आया था आज से लगभग एक साल पहले, वो दोस्तों आपको चाइना में लॉन्च हुआ के थर्टी प्रो जो था उसको रीब्रांड कर दिया गया था। और अभी जो एम टू प्रो लॉन्च किया गया है ये दोस्तों आपको नोट नाइन प्रो को रीब्रांड कर दिया गया है। तो यहाँ पे पोको पता नहीं रीब्रांडिंग वाला काम क्यों कर रहा है, लेकिन अभी दोस्तों यहाँ पे अपडेट निकल के आ रही है कि पोको जल्द एक और नया फ़ोन लॉन्च करने वाला है Poco M2 के नाम से। और ये फ़ोन दोस्तों बताया जा रहा है कि दस हज़ार के आसपास आने वाला है। और ये फ़ोन भी दोस्तों आपको सुन के थोड़ा अजीब लगेगा कि ये फ़ोन को भी दोस्तों एक रीब्रांड ही किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बाहर के मार्केट में लॉन्च चुके Xiaomi Redmi 9C को बताया जा रहा है इंडिया में Poco M2 बना के उतारा जा रहा है। अब यहाँ पे पोको ये रीब्रांडिंग वाला क्यों काम कर रहा है ये समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों बताया जा रहा है कि जो नाइन सी है ये आपको जल्द देखने को मिल सकता है। और कब लॉन्च होगा इसको लेके यहाँ पे कुछ अपडेट नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है आपको जल्द नाइन सी को Poco M2 बना के लॉन्च किया जाएगा। ये जो दोस्तों पोको का एम टू गीक बेंच के ऊपर स्पॉट किया गया है और यहाँ से वैसे डिटेल तो इसकी क्या निकल के आएगी, अगर नाइन सी ही लॉन्च किया जाता है तो नाइन सी की तो ऑलरेडी हमारे पास पूरी कंप्लीट डिटेल है। और यही चीज़ अगर आप पोको वापस रीब्रांड कर रहा है तो पोको से फिर उम्मीद कम रहेगी कि पोको कुछ नया कर भी सकता है। आपको बता दूं दोस्तों, पोको ने जो अपने अभी एम टू प्रो को लॉन्च किया था, इसमें आपको नाम के अलावा सिर्फ रेडमी को हटा के सिर्फ पोको लिखा गया था, बाकी और कुछ भी इसके अंदर यूनिक नहीं था। यहाँ तक कि डिज़ाइन भी जो ग्लोबल मार्केट की डिज़ाइन थी उसको इंडिया में यहाँ पे उतार दिया गया था। यहाँ तक कि डिज़ाइन में भी पोको ऐसा कुछ भी नहीं चेंज कर रहा है। तो यहाँ पे पोको से उम्मीद धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है कि पोको कुछ इंडिपेंडेंट ब्रांड होके कुछ कर भी रहा है। ये लग रहा है कि शाओमी का ही एक अलग ब्रांड है जो आपको शाओमी की जो फ़ोन नहीं बिकते हैं उसको रीब्रांड पोको के नाम से कर दिया जा रहा है। तो वैसे दोस्तों आपको बता देता हूँ कि क्या हो सकता है Poco M2 के अंदर। वैसे इससे जुड़ी तो ज़्यादा डिटेल आपको अभी नहीं आई है कि कब लॉन्च होगा और इसकी प्राइसिंग कितनी रहेगी, लेकिन नौ दस हज़ार के आसपास बताई जा रही है जो पोको का एम टू आएगा लॉन्च होगा और बताया जा रहा है शायद अगस्त के लास्ट तक देखने को मिल सकता है। वैसे बता दूं दोस्तों आपको नाइन सी की कंप्लीट डिटेल, साढ़े छः इंच की इसमें आपको एच डी प्लस की डिस्प्ले होने वाली है, लगभग पाँच हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी इसमें आपको होने वाली है। और कैमरे की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको तीन कैमरे देखने को मिलने वाला है। प्राइमरी सेंसर आपको थर्टीन मेगा पिक्सल का होने वाला है, सेकेंडरी आपको पाँच मेगा पिक्सल का और एक दो मेगा पिक्सल का डेप्थ सेंसर होने वाला है। इसमें लगभग आपको दोस्तों पाँच मेगा पिक्सल की सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। हीलियो का जी थर्टी फाइव चिपसेट होने वाला है और पावर वी आर का इसमें आपको जीपीयू देखने को मिलने वाला है। और यही दोस्तों कंप्लीट डिटेल है, पूरी तरह से नाइन सी को आ, फिर से रीब्रांड किया जाएगा तो क्या इसके बारे में बात करें। वैसे इससे जुड़ी दोस्तों अभी ज़्यादा डिटेल निकल के नहीं आई है और जो कुछ इससे जुड़ी अपडेट निकल के आएगी इसके लॉन्च को लेके या फिर इसकी प्राइसिंग को लेकर मैं आपको अपडेट करूँगा। लेकिन अभी जो गीक बेंच के थ्रू हमारे पास अपडेट निकल के आई है वो यही बता रही है कि एम टू जो होने वाला है वो फिर से नाइन सी का एक रीब्रांड होने वाला है। तो आप मेरे को कमेंट जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि पोको ही जो कर रहा है रीब्रांडिंग वाला काम ये सही है कि नहीं है, और क्या पोको को ये करना चाहिए, क्योंकि पोको से हम काफ़ी ज़्यादा उम्मीद रखते हैं। पोको का एफ वन जब आया था बहुत उससे उम्मीद रखी जाती है, तो यहाँ पे जो पोको ये कर रहा है रीब्रांडिंग वाला काम ये मेरे हिसाब से सही नहीं है, कुछ तो अलग करना चाहिए हल्का तो। तो बाकी दोस्तों बने रहे और कोई अपडेट निकल के तो आपको अपडेट करते रहेंगे। चैनल सब्सक्राइब कर ले और अभी तक देखे तो लाइक के मैंने कहीं ना जाए। तो आज को इतना ही, जय हिंद जय भारत।